हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे ही होंगे। आज मैं आपको बताऊँगी मूंगफली की चिक्की। मूंगफली की चिक्की के लिए मैंने एक कटोरी गुड़ लिया है और एक कटोरी मैंने मूंगफली ली तो मूंगफली को मैंने पहले से सेक के इसको आधा क्रश कर लिया है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और मैं इसमें दो चम्मच पानी डाल दूँगी और इसी के अंदर अब मैं इसमें गुड़ डाल दूँगी और गैस को मैंने लो फ्लेम पे ही रखा है। अब हम इसे चला लेंगे और जब तक चलाना है तब तक कि इसकी चाशनी अच्छी ना हो जाए। अब इसकी थोड़ी थोड़ी चाशनी होने लग गई है और गैस को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे ही रखना है, नहीं तो अपना गुड़ जल जाएगा और उसकी चाशनी जैसी हमें चाहिए वैसी नहीं बनेगी तो अपनी चिक्की भी अच्छी नहीं जमेगी। इसलिए हमें लो फ्लेम पर ऐसे ही चलाते रहना है। अब इसकी चाशनी तो बन गई है, लेकिन बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में है और हमें चाहिए थोड़ी गाढ़ी। तो हम इसी तरह इसे लो फ्लेम पर पकाते रहेंगे जब तक कि अपनी चाशनी गाढ़ी ना हो जाए। अब हमारी चाशनी थोड़ी गाढ़ी होने लग गई है तो मैंने ये कटोरी में पानी लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा डाल के देखेंगे कि अपनी चाशनी किस तरह की बनी है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पानी में डाल दिया तो ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद फिर हमें चेक करना है। तो आप देख सकते हैं अभी बिल्कुल लिक्विड है ये, तो हमें अभी और पकाना है इसे। तो अपनी चाशनी गाढ़ी तो हो चुकी है, काली भी हो चुकी है। मैंने इसे पानी में डाल के थोड़ा ठंडा करा तो आप देखिए बिल्कुल तार की तरह खींच रही है। इसका मतलब अभी तक भी अपनी चाशनी रेडी नहीं हुई। अपनी चाशनी अच्छे से पक चुकी है और मैंने इसे ठंडा करके देखा तो इसके दो पीस हो रहे हैं। इसका मतलब अपनी चाशनी एकदम परफेक्ट है। अब इसी के साथ हम हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डालेंगे, जिससे इसमें गुड़ का जो इतना काला हो गया वो एकदम वाइट हो जाएगा। ये देखिए इसका रंग चेंज हो गया है। अब इसी को हम अच्छे से मिला के इसी के साथ हम इसमें ये मूंगफली के दाने डाल देंगे और मूंगफली के दाने डालने के बाद इसे फटाफट चलाएँगे, क्योंकि गुड़ की चाशनी एकदम टाइट हो जाती है और मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। अब हम इस तरह इसको अच्छे से मिला लेंगे।
और फ्रेंड, ये हमें काम जल्दी जल्दी करना है, नहीं तो गुड़ हमारा चिपक जाएगा, क्योंकि गुड़ में बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो हमें इसे फटाफट चला के एक प्लास्टिक के बैग में लेना है। ये देखिए, मैंने इसे चारों ओर अच्छे से इस गुड़ को इसमें मिक्स कर दिया है और ये अपना अच्छे से अपने मूंगफली के दाने में भी मिक्स हो गया है। मैंने एक प्लास्टिक का बैग लिया है। अब हम इसे गुड़ की चिक्की इसमें डाल देंगे। तो मैंने इसमें, और ये काम हमें फटाफट करना है फ्रेंड्स, कि जिससे अपना गुड़ टाइट ना हो। टाइट होने के बाद नहीं तो अपनी चिक्की कटेगी, नहीं फिर जैसे है वैसे ही ये रहेगा। तो अब मैंने इसमें बैग में डाल दिया है। आप देख सकते हैं इसके एक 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 तार हो चुके हैं गुड़ के, कितने सारे तार इसमें दिख रहे हैं। अब मैंने इसे डाल दिया। अब हमें जल्द से जल्द अब प्लास्टिक को इस तरह पकड़ के इसका एक हमें डो बनाना है। तो इस तरह हमें चलाते रहना है, क्योंकि अभी गुड़ बहुत गर्म है तो अपन इसे हाथ नहीं लगा सकते हैं। तो प्लास्टिक के बैग को इस तरह हम हाथ से दबा दबा के इसका एक डो बना देंगे। मैंने इसका डो बना दिया है। अब बेलन की सहायता से अब हम इसे अच्छा सा बेल लेंगे। और हमें बेलते समय ये ध्यान रखना है कि हमें इसे नरम नरम पे ही बेलना है, नहीं तो ये टाइट होने के बाद अपना बेलन इस पे नहीं चलेगा। और हमें इसे बिल्कुल पतला सा बेलना है, जिससे अपनी चिक्की कटने के बाद एकदम क्रिस्पी बनेगी। अब हमने इसका रोल पतला बना दिया है। अब हम इसे नाइफ की सहायता से इसे इस पर निशान लगा देंगे, नहीं तो उसके बाद हम हमारे इसे कटेगा नहीं, क्योंकि ये गुड़ बहुत टाइट होने लग गया है। आप देख सकते हैं कितना मुश्किल से इसमें नाइफ जा रहा है। तो इस तरह हम इसे पकड़ पकड़ के इसके निशान लगा देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे काट ली है। अब मैं आपको प्लेट में डाल के बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अपनी चिक्की कितनी क्रिस्पी बनी है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अपनी चिक्की बन के रेडी हो चुकी है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट देना ना भूलें। Thank you, bye bye.